अच्छे और स्वस्थ रहने के लिए आपको कुछ डेली के नियम बनाने होंगे जैसे आप पेट में कबज रहती है तो आप कबज ना रहने दे सबसे ज़्यादा ध्यान दे कि आपके पेट में कबज नहीं रहनी चाहिए किसी ने बोला है कि जितने भी दुनिया में सरश्टी में बरतन है सबसे बंदा बरतन हमारा पेट है तो उसको अगर आप साप नहीं करोगे तो आप उसमें भोजन नहीं डाल सकते हैं इसकी सफाई आप ध्यान रखें अगर आपको कबज रहती है तो आप पपिता खाएं या इस सब गोल का परियोग करें फाइबर योग भोजन करें या फिर उसके बाद अपने चिकित सक्से मिल करके आप उसका उपाई करें नियम दूसरा है कि आप भोजन करने से पहले दाथ मूँ और पैर ज़रूर दोई इसका बहुत गयरा संबल है इन नियमों पर मैं आगे चल करके एक एक नियम के ओपर एक एक वीडियो वना हुआ बोजन से पहले आप पानी ना पियें और अगर आपको बोजन कम करना है किजी कारण मस आपका बोजन बहुत ज़्यादा है और आप बोजन को कम करना चाहते हैं तो थोड़ा सा पानी पिकर के बोजन कर प्रियोग करें बोजन अगर रूखा है सूखा है तो या चटपटा तलवा है तो आप उसके बीच में थोड़ा थोड़ा पानी घूट घूट करके ले सकते हैं रूखा सूखा बोजन को पचाने के लिए तरावट की ज़रूत है लिक्विड होने की ज़रूत है तब ही वो आपको पच सकता है और भोजन के बाद आप इतना पानी पी सकते हैं जिससे मू और गला साफ हो जाए इससे अधिक पानी पीने से आपके उधर दोग हो सकते हैं बहुत से लोग कहते हैं कि एक गंटा पहले एक गंटे बाद तक पानी मस्त भी हो लेकिन उसका करण क्या है उसका करण यही है कि आप भोजन के बाद उतना पानी पीए जिससे आपका गला तक साफ हो जाए ऐसा नहीं कि बिलकुल ही ना पीए और जादा प्योगे तो आपकी नियम आगे हैं रोज योगा या प्रानायम करें अगर आप योगा नहीं कर सकते तो बैटे बैटे आप कोई न कोई प्रानायम तो जरूर करें प्रीज और एसी मेरे हिसाब से AC और फ्रीज व्यक्ति के स्वास्त के सबसे बड़े दुस्मन है फ्रीज इसलिए के चिल्ड दोद चिल्ड पानी पीने से आपके अंदर की म्योकस खराब हो जाती है और आपके उदर रोग होंगे नाना परकार के रोग हो जाते हैं जिस परकार से आप हाथ में अगर बरप लेते हैं तो हतेली की देशा देखें के सपेद सपेद और सुकड़ी हो जाती है और अंदर तो म्योकस बहुत कुमल होती है वो तूट करके अलग हो जाती है एसी इसलिए है कि आप एसी से निकलके बहार जाओगे बहार से तफ्ती ही धूप से एसी के अंदर एक दम आता है तो ये परिवर्तन आपके स्वास्त को भिगाड़ करें रख देता है और सबसे बड़े कारण अहार और ये जो मैं उपाई बजा रहा हूँ इनके कारण आजकल बड़े बड़े रोग पैदा हो रहे हैं अगर आप घर में आए हैं तो आप अपना मूँ, हाथ और पैर चुरूर दोए ये आप कोविड के नियम के अनुसार भी है ये हमारे धार्मिक पर्थाओं के साब से भी है और राईरवेद के साब से भी है जो व्यक्ति दिन में तीन या चार बार मूँ दांट साफ करता है, पैर दोता है, मूँ छेरा दोता है वो व्यक्ति बहुत ही कम भिमार होता है आँखों पर जब आप मूध हो या भोजन करने के बाद कुल्ला करो तो आँखों में आप पानी के छीटे जुरू माएं आपकी आँखे खराब नहीं होगी घर में फरस्ट पर नमक का पुच्चा लगवाएं ये जिवानों को समाप्त करने का तरीका है नकारत मक तक दूर होती है और अगर आप गाउं में हैं कच्चा फरस है तो सबता में एक बार गोबर का लेप चुरूर करें ओयल आप इस्थेमाल कम करें अगर आप मेहिंत करते हैं तो ओयल तेल और गी आप खूब अच्छी तरीके से खा सकते हैं रिफाइंड ओयल का परियोग ना करें आप सरसोगा तेल स्वयाबीन मक्का का तेल परियोग करें यही अच्छा है रिफाइंड ओयल आपके लिए जहर है दूद जरूर पियें आज कल पर था है कि 40 साल के बाद दूद हम छोड़ देंगे बेड़ केलिस्टोल बढ़ गया है यह आपके करम ना करने का नतीजा है आप मेहनत करेंगे टाइम पे समय पर खाएंगे तली वली चीज़े नहीं काएंगे तो आपका बेड़ केलिस्टोल हो गई नहीं अगर हो गया है और आपने दूद घी छोड़ दिया है बिलकुल ही तो आपका गुर केलिस्टोल कहां से मिलेगा जो सिरीर के लिए बहुत जरूरी है आप घी और तेल को कड़ाई में या तवे पर ना जाने दें उसको ऐसे ही एटिजिट आप रोटी के साथ खा सकते हैं सब्जी में लगा करके खा सकते हैं थोड़ा खा सकते हैं ले जो ये मेरा अपना माना है अगर आप गलत भुजन कर चुके हैं यानि भारी खाना खा लिया और स्वाज के करण बहुत ज्यादा खा लिया तो उसे पचाने का उपाई करें आप क्या उपाई कर सकते हैं आप घूमें थोड़ी देर के बाद बोजन के थोड़ी देर के बाद आप गरम पानी पीएं और लवन बासकार या हिंवा स्टेक्शोन ले सकते हैं कुछ तो करना पड़ेगा धन्यवाद आज इतना ही फिर मिलते हैं किसी और सब्जेक्ट के साथ